इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 14 अप्रेल 2030 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, औसाधरन और अलोकिक हूँ मैं घोशना करता हूँ कि मैं अपने शब्दों का उपियोग लोगों को आशिर्वात देने के लिए करता हूँ मैं अपने परिवार, दोस्तों और प्रिये जनों पर एहसान और जीत की बात करता हूँ मैं उनकी महानता के बीच को उन पर प्रकट कर उनसे कहता हूँ मैं तुम पर गर्व करता हूँ, मैं तुम से प्यार करता हूँ, तुम अद्बुत हो, तुम प्रतिवावान हो, तुम सुन्दर हो, तुम अपने जीवन में महान कारे करोगे, यह मेरी घोशना है दिवे स्वास्त की सुईकारोती, मेरा शरीर जीवित ईश्वर का मन्दिर है, इसलिए केवल दिवे स्वास्त को ही इसमें कारे करने की अनुमती है, मेरे शरीर में कोई बिमारी, रोग या दुर्बलता नहीं पनप सकती, क्योंकि परमेश्वर की आत्मा जो मेरे शरीर में रहती है, और मेरे शरीर को जीवन प्रदान करती है, और दिन बदिम इसे फिर से जीवन और उड़जावान करता है, आमेन मेरे पास वही होगा जो मैं कहूंगा, येश्यू के नाम में योहन चौदा तेरा, मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्व मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचूर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ, मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ, मैं बुड़ापे में भी ताजा और फलता फूलता रहूंगा, मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वैं येश्यू के नाम में सम्रिद होता है, चीजे हमेशा मेरे लिए येश्यू के नाम म काम कर रही है, मैं मसी येश्यू में हर आध्यात में का शिरवात का प्राप्त करता हूँ, मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतरमन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतरमन एक भौतिक शरीर में रहते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को निर्देश देती है, मेरा अंतरमन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूं इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेश अस्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लि के तोने की आग्या देता हूं मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूं मैं अपनी मास पेशियो और सनायू बंदन को टाकत बोलता हूं मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूं मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामानने वेंटिलेशन और perfusion अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी kidney, liver और अगनाश्य को पूंटा बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डिया, जोड, काटेलेज, संरेखित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उतकश रूप से कारी करते है मेरी आखें इस पर श्रूप से और पूरी तरीके से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजाज, शिशू और ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनि और स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कस गए हैं मैं अपने बालों को इस तिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां वरद्दी की आवशक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड्डिया और तंत्रीका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्त, मजबूत और परिपून है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ट सामन जस्ते में है और अपने कारें को सामाने रूप से निश्पादित कर रहे हैं मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद्य प्रदार्तों को पचाने अवशोशित करने और आत्मसाद करने में सक्षम है और चया पच्चे अप्शिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सर्जित होते हैं मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितिलता, गपशप, आलस्य, अधिकनींद, सुस्ती और बाद्देकारी खरीदारी में सभी प्रकार के वैसनों शराब, निकोटीन, ड्रग्स, दियुधातुमान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूं और मसी की आज्यकारिता में लेता हूं जैसा येशु, वैसा ही मैं ईश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खाद्य प्रदार्तों, धूल, जानवरों, आदी अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन्तंत्र प्रयाप्त मातरा में और अच्ची गती शिलता वाले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन्तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जनम तक भुरून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग, हर कोशी का पूंता में कारे करता है जिसके लिए इश्वर ने इसे कारे करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येश्यू के नाम पे मना करता हूँ आमेन मेरा संपूर्ण मानव शरी रचना विज्ञान, चया पचे और शरीर क्रिया विज्ञान मसी येश्यू में परिपूर है महिमा, हालेलूया, आमेन पत्र ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ शलोम